भारत के लोग चावल खाना बहुत पसंद करते हैं इतना कि बिना चावल के एक टाइम भी नहीं रह सकते हैं यही वज़ा है कि यहाँ चावल की खेती खूब होती है और इस तरह के चावल की खेती होती है यानि सस्ते से सस्ता और महंगे से महंगा लेकिन आज मैं जिस चावल के बारे में बताने जा रही हो, वो दुनिया का सबसे महगा चावल है। सिर्फ यही नहीं, बलकि खाने वाले असी के उम्र में भी यंग रहते हैं। इसे दुनिया के अमीर बेशक शौक से खाते हैं। इसमें तमाम एक्टिव इंग्रीडियेंट्स होते हैं, जो इसे दुनिया का सबसे खास चावल बनाता है। इसकी पैदावर के लिए चरम की गर्मी के साथ बहुत ज्यादा पानी की जरूरत पड़ती है। लेकिन भारत इसकी पैदावर के लिए अनुकूल नहीं है। जी हाँ, कोई सोच भी नहीं सकता कि रेगिस्तानी मिट्टी में भीशन गर्मी के दोरान इसकी फसल तयार होती है। दैसल इसकी पैदावर साओधी अरब में होता है, अरब के अमीर शेक लोगों का ये पसंदिदा भोजन है। इस खास किस्म के चावल का नाम है हसावी राइस, इसकी पैदावर के लिए 48 डिग्री सिल्सियस तक की गर्मी चाहिए। इसकी कीमत की बात करें तो हसावी चावल 50 साओधी रियाल पर कीलो है, अगर इसे इंडियन रुपी में कनवर्ट किया जाए तो इसकी कीमत 800 से 1000 रुपे के बीच आएगी। हलाकि कुछ हसावी चावल औसत दरजे के होते हैं, जिनने लोग 30 से 40 रियाल यानी 800 रुपे के करीब में भी खरीदा जा सकता है। इतने में तो एक शक्स का महीने भर का खाना आ जाए। भीशन गर्मी में रुपाई और फिरसाल के अंत 9 दिसंबर में इसकी फसल काटी जाती है। इस चावल का रंग लाल होता है और लोग इसे रेड राइस भी कहते हैं। अरब में लोग इसका बिर्यानी बनाने में भी इस्तिमाल करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि अगर बुजर्ग भी इस चावल को खाएं तो उन्हें जवानी जैसा महसूस होता है। कहा जाता है कि इसमें बासमदी की तुलना में ज्यादा एंटी ऑक्सिडेंट्स एक्टिवीटी भी होते हैं। इसमें पानी में घुलने वाले विटमीन और जिंक की मातरा भी बासमदी की तुलना में ज्यादा होते हैं। ऐसे में कहा जा सकता है कि इनसान के भोजन में अगर इसे शामिल किया जाता है तो ये काफी फाइदेमंद रहेगा। इसे इनसान को प्रोपर अमाउंट में न्यूट्रेंट्स मिलने के साथ अच्छी मातरा में फाइवर भी मिलेगी। इसे कूल मिलाकर आपके फिटनेस बनी रहेगी। इसके सेवन से आप लंबी उम्र में भी एनरजेटिक फिल करेंगी।